देखिए, हर कोई सोचता है कि हम ढेर सारे पैसे बचाएं और अपने घर पे सही जगह इन्वेस्ट करें, बट सही तरीका क्या है पैसे बचाने का वो पता ना होना तो हम बिल्कुल भी पैसे नहीं बचा सकते। इसके अपोजिट हमारे ढेर सारे पैसे फिजूल में खर्च ही हो जाते हैं। तो मैं यहाँ पे शेयर कर रही हूँ कुछ टिप्स एंड tricks जिससे आप Home making को सही तरीके से ऑर्गेनाइज करके ना अपने ढेर सारे पैसे बचा सकते हैं। देखिए, पैसे बचाने की बात तो हम लोग बहुत करते हैं, बहुत सोचते भी हैं, लेकिन ये एग्जीक्यूट क्यों नहीं हो पाता है? क्योंकि हम अपने घर की ना छोटे-मोटे जो हमारे फिजूल खर्चे हैं ना, हम उस पे ध्यान नहीं देते। बड़े खर्चों को तो हम दबा के रख लेते हैं कि तीन महीने छः महीने ये बड़ी सी चीज़ नहीं लेंगे, बट जो छोटे-छोटे खर्चों से हमारे घर में वेस्टेज ऑफ मनी हो रहा है, हमारा एक्स्ट्रा पैसा खर्च हो रहा है, उस पर हमारा ध्यान ही नहीं जाता है। तो यहाँ पे देखिए, एक टिप तो सबसे पहले निकल के आएगी आपके KITCHEN से। KITCHEN में अगर आप कुकिंग कर रही हैं ना, तो खाना बनाने का मेज़रमेंट आपके पास ज़रूर होना चाहिए, ताकि हम एक्स्ट्रा खाना बना के वेस्ट ना करें। एक्स्ट्रा अनाज अगर हमारा वेस्ट होगा तो इससे हमारा एक तरह से पैसा ही वेस्ट हो रहा है, फिर हम और चीज़ें लाएंगे और मंथली जो हमारा बजट है वो बिगड़ जाता है। तो अपना आटा, चावल, दाल, तीन चीज़ों का मेज़रमेंट तो आप एकदम फिक्स रखिए कि ज़्यादा कुकिंग मीन्स जो फेंकने लायक होता है ना कि खाने के बाद बच गया और हम उसको फेंक दिए दो चार दिन फ्रिज में रख के, तो वो वाला जो सिस्टम है, इस आदत को ख़त्म करना होगा। एकदम एग्जैक्ट मेज़र लेके आप कुकिंग करिए। और दूसरा ये है कि देखिए, KITCHEN में टाइम टू टाइम क्लीनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम क्लीनिंग नहीं करते हैं अपने कंटेनर्स की तो हमारी जो ग्रॉसरी होती है ना वो ख़राब होने लगती है, और ग्रॉसरी ख़राब होना again means wastage of money. तो अपने ग्रॉसरी को लॉन्ग लाइफ देने के लिए आपको अपने कंटेनर्स को अच्छे से वॉश कर लीजिए, अच्छे से ड्राई कर लीजिए, देन ही उसको रिफ़िल करिए। ये tips भी आपके देखिए एक दो महीने ट्राई करिए, आपका बहुत सारा जो नुकसान हो रहा है ना उसको ज़रूर ये रोकेगा। हमारे KITCHEN में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे कुक्ड फूड हो गया, दूध हो गया, जिसको हमें इमीडिएटली फ्रिज में रख देना चाहिए जो बचा हुआ है। कई बार हम लोग इस काम को अवॉइड करते हैं, आलस करते हैं और ऐसे में हमारा जो वो सामान होता है वो ख़राब हो जाता है, और जो भी सामान ख़राब होगा तो जाहिर सी बात है आपका वेस्टेज ऑफ मनी तो होना तय है।
ये एक गलत आदत मुझमें भी पहले थी कि जब भी मेरे घर पे सब्जियां आती थी ना, मैं उसको डायरेक्ट ले जाके पॉलीथीन के साथ फ्रिज में रख देती थी, ना उसको वॉश करना और ना उसको पॉलीथीन से निकालना। ये काम मैंने बहुत सालों किया और इसका बहुत ही बुरा रिज़ल्ट मुझे मिलता था कि सब्जियां दो से तीन दिन में सड़ने लगती थी। बट फिर मैंने कोविड के टाइम में सीखा कि हर चीज़ को धो के वॉश करके ही फ्रिज में रखना चाहिए। अब वो देखिए, वो एक आदत थी जो कि मेरे बहुत सारे पैसों को हर महीने या हर हफ्ते कहूँ बचा लेती हैं। सब्जियां ख़राब नहीं होती हैं, सब्जियों को मैं अच्छे से धो के उनकी सारी मिट्टी जो होती है निकल जाता है, जो गंदा पानी होता है वो निकल जाता है, देन उसको सुखा के ड्राई करके ही फ्रिज में रखती हूँ। इससे क्या होता है कि देखिए पैसे तो बच जाते हैं, साथ में जो हमारा फूड वेस्टेज होता है ना वो नहीं हो पाता है। तो ऐसे ही छोटी-छोटी आदतें हैं जो हमें धीरे-धीरे Home making सिखाती जाती हैं और हमारा money saving भी बढ़ता जाता है। देखिए, हम लोग सामान तो अपनी ज़रूरतों के हिसाब से बहुत सारे ले आते हैं, अब इलेक्ट्रॉनिक सामानों को ही ले लें, बट यूज़ करने के बाद हम उसे कभी भी कहीं भी रख देते हैं और उससे सामानों की क्वालिटी जो होती है ख़राब होते जाती है और हमारे महंगे-महंगे इलेक्ट्रॉनिक आइटम बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो यहाँ पे एक टिप ये है कि जो जिस भी इलेक्ट्रॉनिक को आप यूज़ करिए, बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक यूज़ करने के बाद गर्म हो जाते हैं, जैसे हेयर ड्रायर वगैरह, तो उनको ठंडा होने के बाद उनके प्लेस पे स्टोर कर दीजिए, बहुत दिन तक उनकी लाइफ बनी रहेगी, वो ख़राब नहीं होंगे। साथ ही साथ जो भी हम लोग लाइट घर पे एक्स्ट्रा जलाते हैं, किसी भी कमरे में फ़ैन चला के छोड़ दिए, अगर ये सब भी हम प्रॉपरली मेंटेन करें, लाइट को रूम से निकलने के बाद फ़ैन को बंद कर दे, तो हमारी इलेक्ट्रिक सेविंग बहुत ज़्यादा हो जाती है। अब इलेक्ट्रिक सेविंग होगी तो paise saving तो होंगे ही होंगे। हमारे घर की चीज़ें छोटी हों या बड़ी, हर चीज़ को अगर उसके फिक्स प्लेस पे रखेंगे ना तो उस चीज़ का वेस्टेज कम होगा। जैसे ये क्लिप्स ही हो गई, जो कपड़े सुखाने की क्लिप्स होती हैं उनको पहले मैं भी ऐसे रस्सियों पे लगे छोड़ देती थी, जिससे धूप में वो गल जाती थी और नया क्लिप का पैकेट एक महीने में ही कहाँ चला जाता था मुझे समझ ही नहीं आता था। बट काफ़ी टाइम से मैं यूज़ कर रही हूँ ऐसी ऑर्गेनाइजिंग बास्केट और डेढ़ दो साल से मेरी जो कपड़े सुखाने की क्लिप्स हैं ज्यों की त्यों बनी हुई हैं।
देखिए, कई बार हम कुछ चीज़ें ऐसी अपने घर पे ले आते हैं ना कि जिसको मेंटेन करना हमारे बस का होता ही नहीं है और ऐसी चीज़ें नॉर्मली हम दूसरों के घर में या दूसरों की चीज़ें देख के ही ले आते हैं। तो देखिए, भगवान ने सबको इतनी कैपेसिटी दी है, इतना ज्ञान सभी के पास है कि आप किस चीज़ को मेंटेन कर सकते हैं, किस चीज़ को नहीं, ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। तो अपने घर पे उन्हीं चीज़ों को लाइए जो कि आपके लिए कंफर्ट लेवल की हों, आपके, आप उनकी प्रॉपर क्लीनिंग पर कर पाएँ, उनको प्रॉपर तरीके से मेंटेन कर पाएँ। अदरवाइज़ आपका वेस्टेज ऑफ मनी होना तय है, क्योंकि चीज़ों को आप मेंटेन नहीं करेंगे तो धीरे-धीरे टाइम के साथ वो ख़राब होती चली जाती हैं और आपके सारे पैसे बर्बाद हो जाते हैं। तो इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, स्पेशली अगर आप अपने घर का कोई भी बड़ा आर्टिकल परचेस कर रहे हो तो। पैसे बचाना है ना तो आपको प्लानिंग करके चलना पड़ेगा। यही एकमात्र तरीका है जिससे कि आप मंथली बजट में से अपने paise save कर सकते हैं। तो मैं प्लानिंग कैसे करती हूँ, फ्यूचर में मुझे क्या ख़रीदना है उसके लिए मैं एक डायरी रखती हूँ और उसमें लिखते रहती हूँ कि मुझे कैटेगरी वाइज एक्चुअली में मैं लिखती हूँ कि KITCHEN के लिए क्या-क्या आर्टिकल मुझे लेना है। इसमें महंगे सस्ते सारे आर्टिकल्स होते हैं। Living room, dining room and bedroom के लिए क्या आर्टिकल लेना है, इवन क्लॉथ्स क्या लेना है मुझे, वो भी मैं लिखते रहती हूँ। इससे क्या होता है ना कि देखिए, चीज़ें एक तो हमारी नज़र में रहती हैं और उसी हिसाब से हम बजट प्लान करते हैं। साथ ही मेरे पास एक और आइडिया है जिसको मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी पैसे सेव करने का। मैं यूज़ करती हूँ अपने घर पे गुल्लक, 4 से 5 गुल्लक मैं रखती हूँ जिसमें हर मंथ मैं कुछ कुछ पैसे डालती हूँ और हर गुल्लक अलग कैटेगरी का, अलग लेवल का पैसा सेव कर रहा होता है। तो देखिए, मैं यहाँ पे आप लोगों को पास से दिखाती हूँ। ये है, इस पे लिखा हुआ है टूर के लिए, कहीं घूमने फिरने जाना हो उसके लिए। साथ ही ये है घर का सामान। तो ऐसे ही कई आप गुल्लक अपने घर पे बना सकते हैं। मीन्स गुल्लक ले आइए, स्टिकर लगा दीजिए और हर गुल्लक में मैं डालती हूँ मंथली कुछ ना कुछ पैसे, कभी हज़ार रुपये डाल दिया, कभी पाँच सौ रुपये डाल दिया। और इस तरह से जब मुझे जो काम करना होता है उस काम के लिए मैंने उस गुल्लक को तोड़ा और मुझे एकदम बराबर पैसे मिल जाते हैं। तो ये ट्रिक मेरे लिए तो बहुत यूज़फुल है। अगर आपको गुल्लक में पैसे रखना पसंद नहीं है तो आप लोग ऐसे पर्स यूज कर सकते हैं जिसमें 3 से 4 कंपार्टमेंट बने हो। हर पर्स, हर चेन में अलग-अलग पर्ची डाल दीजिए किस ऑब्जेक्ट के लिए आप पैसे सेव कर रहे हैं। मे बी वो ज्वेलरी के लिए हो सकता है, डोनेशन के लिए हो सकता है या कोई अदर सेविंग हो सकती है। ये ट्रिक यूज़ करके देखिए, बहुत ज़्यादा वर्क करता है।
या तो आप ऐसा छोटा-छोटा ज्वेलरी बैग भी यूज कर सकते हैं, इसके पीछे स्टिकर लगा दीजिए और पैसे सेव करना आज से ही स्टार्ट कर दीजिए। देखिएगा दो से तीन महीने में आपके पास पैसे इकट्ठे होने शुरू हो जाएंगे और डेफिनेटली ये ट्रिक हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। तो दो तीन महीने से मैं भी पैसे कुछ कुछ थोड़े थोड़े करके जमा कर रही थी और फिर गई हूँ डी मार्ट और जो मेरी किचन की लिस्टेड चीज़ें थी वो मैं लेके आई हूँ। तो दिखाती हूँ कि अभी मैं क्या-क्या लेके आई हूँ। और हाँ, इसको आप बजट शॉपिंग कह सकते हैं, प्लान शॉपिंग कह सकते हैं। जो भी रिक्वायरमेंट की चीज़ें थी सिर्फ वही आई हैं, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं आया है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं लेके आई हूँ इस टाइप के ग्लास जार, जो कि मुझे किचन में आ, कुछ सामान था जो इसमें रखना था तो बहुत ज़रूरी था और कई महीनों से मैं इसको लिस्टेड करके रखी थी। पहले मैंने सोचा कि मैं सिरेमिक जार लूँगी, बट उसका ढक्कन जो होता है ऊपर से ढकने वाला होता है और जब ह्यूमिड का सीज़न होना तो चीज़ें सील जाती हैं, जैसे कि कुछ भी इसमें रखे सॉल्ट शुगर, स्पेशली मैं सॉल्ट शुगर या टी के लिए लाई हूँ। तो देखते हैं कि इसमें क्या रखते हैं। और ये दो का सेट लाई हूँ मैं। हर एक जो बॉक्स है 149 के प्राइस में है। डी मार्ट में चीज़ें अच्छी क्वालिटी की और बहुत ही सस्ती मिलती हैं। तो ये है एक तो मेरा फर्स्ट बाय है कि ये मैं दो ग्लास के जार लाई हूँ, जो कि देखने में बहुत ही एलिगेंट सा लुक दे रहा है, बहुत ही सुंदर है। इसके बाद मैं दो ग्लास के जार और भी लाई हूँ। ये देखिए इस टाइप के जार हैं, ये है सिक्सटी नाइन रुपीज़ का एक। Sixty nine rupees mean seventy rupees का एक जार है। दो जार मैं लाई हूँ। ये मैं लाई हूँ अपने स्नैक्स रखने के लिए। हाफ के जी के जार हैं, थोड़े बहुत स्नैक्स इसमें अच्छे से आ सकते हैं। और धीरे धीरे जो है मैं अपने किचन के प्लास्टिक को रिप्लेस कर रही हूँ ग्लास जार से। देन मैं लेके आई हूँ एक ये है फ्रूट बास्केट, जो देखने में बहुत ही सुंदर है और इसका एमआरपी है ओनली नाइन्टी नाइन रुपीज़। बहुत ही एलिगेंट सा लुक है, होल्डिंग पावर इसकी, होल्डिंग कैपेसिटी बहुत ही अच्छी है। तो इसमें आराम से एक से डेढ़ किलो दो किलो फ्रूट आ जाएगा। कहीं भी इसको ऐसे रख दीजिए डेकोरेटिव पीस की तरह, बहुत ही सुंदर लुक देने वाला है। देन बढ़ते हैं नेक्स्ट परचेस पे, और वो है कप्स। ये मैं लेके आई हूँ कप, और न्यू अराइवल था वहाँ पे कप का मधुबनी पेंटिंग के साथ। ये देखिए एक कप मैं आप लोगों को निकाल के दिखा रही हूँ, मधुबनी पेंटिंग वाला कप आया हुआ है डी मार्ट में। तो अगर आप लोगों को भी चाहिए है तो ज़रूर से जाएं, परचेस करके लाएं। हाँ, कप का प्राइस थोड़ा सा महंगा है। इस ये कप मुझे मिला है फाइव हंड्रेड का छः।
मीन्स ये पूरा जो पैकेट है ये 500 का पैकेट है, लेकिन कप की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, मतलब 500 लायक है इसकी क्वालिटी कि हम इस पर 500 रुपीज़ खर्च कर सकते हैं। तो ये तो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ और ये है एक, देखिए ये क्रिस्टल क्लियर दिख रहा है आप लोगों को। ये एक टाइप से एक ट्रे कह सकते हैं इसको, या डेकोरेटिव पीस टाइप से है। इसमें आप अपने सेंटर टेबल पे या कहीं भी कुछ भी डेकोरेटिव सामान रख दीजिए, देखने में बहुत अच्छा लगेगा। ये दिखने में तो वैसे ग्लास लुक का है, लेकिन है एक्चुअली में ये प्लास्टिक का ही बना हुआ है, बट ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक का है, तो देखने में लुक वाइज पूरा ग्लास का दिख रहा है। और इसके जो हैंडल्स हैं गोल्डन होने के कारण और भी प्यारे लुक दे रहे हैं। तो ये मुझे बहुत ही पसंद आया था, पहली नज़र में पसंद आ गया, तो एक तो चीज़ मैंने ये लिया। कुछ किचन टॉल्स लेके आई हूँ, हैंड टॉल्स हैं, बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही मतलब उतने भी सस्ते भी नहीं हैं, चालीस चालीस रुपए के ये हैं और ये वाला है कुछ है फिफ्टी या सिक्सटी रुपीज़ का। तो हैंड टॉवल की किचन में ज़रूरत पड़ते ही रहती है, तो मैंने ये भी ले लिया। अब दो एक्स्ट्रा कप मैं लेके आई हूँ रेगुलर यूज़ के लिए। ये देखिए, जैसे दूध की बॉटल होती है ना, दूध का केन होता है, उस शेप में था ये कप, तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था, तो ये मैंने दो लिए हैं। और इसमें कलर भी बहुत अच्छे अच्छे ऐसे ही लाइट कलर के ऑप्शन थे, उसमें सेलेक्ट करना मुश्किल था कि कौन सा कलर लें, तो मैंने ये लिया है अपने लिए और ये है मेरे हस्बैंड के लिए। तो ये तो मुझे बहुत ही प्यारा लग रहा था। हाँ, इसका कॉफ़ी मग भी था सेम इसी शेप का, साइज़ में बड़ा, तो आप लोग वो भी ले सकते हैं अगर कॉफ़ी मग का रिक्वायरमेंट है तो। इसके साथ ही मैं एक लाई हूँ ऐसा ग्लास का लंच बॉक्स, जिसकी लिड है आपकी सिलिकॉन लिड है और ग्लास का लंच बॉक्स है। चौड़े शेप में मेरे पास ग्लास लंच बॉक्स नहीं था। इसमें जैसे लंच में अगर राजमा चावल पैक करना हो, कढ़ी चावल पैक करना हो तो ईज़िली पैक हो जाएगा, एयर टाइट है, लीक प्रूफ है और साथ ही इसका प्राइस है ओनली वन फिफ्टी नाइन रुपीज़। तो ये भी मुझे अच्छा लगा कि हाँ इसको ले सकते हैं और यूज़फुल है। इसमें कुछ स्टोर करके हम लोग फ्रिज में भी रख सकते हैं, कुछ जो एक्स्ट्रा फूड बच जाता है। अदरवाइज़ ये ऑफिस ले जाने के लिए, स्कूल ले जाने के लिए बेस्ट ऑप्शन लग रहा था, तो ये मुझे पसंद आया तो मैंने ये भी लिया। साथ ही मैंने लिया है एक ऐसा बास्केट, ये देखिए, या एक कंटेनर बोल सकते हैं। इसमें ऐसे लॉक लगे हुए हैं साइड में, तो कुछ भी इसमें जो एक्स्ट्रा हमारे खुले हुए पैकेट्स हैं किचन में स्नैक्स के, उसको रख सकते हैं। और ये मुझे बहुत ही यूज़फुल लगा। प्राइस है इसका 200। तो ऐसे ही बहुत सुंदर सुंदर से आर्टिकल डी मार्ट में आप लोगों को मिल जाएंगे। अगर आपके भी नियर बाय में डी मार्ट है तो ज़रूर विज़िट करिए।
साथ ही में मैं लाई हूँ इस टाइप के बॉक्सेस। देखिए ये बॉक्सेस तो हमारे KITCHEN में बहुत ही ज़्यादा काम आते हैं, या तो सब्जियाँ रखना हो या तो कुछ स्टोर करना हो। और बॉक्स के अंदर बॉक्स, ये पाँच का सेट है, एक से छोटे-छोटे करके ऐसे पाँच बॉक्सेस हैं इसमें। और इसका प्राइस है, इसका प्राइस है नाइन्टी नाइन रुपीज़। साथ में एक बॉक्स में ये लेके आई हूँ, ये भी पांच बॉक्सेस का सेट है। ये स्क्वायर शेप के बॉक्सेस हैं, ये भी स्टोरेज में बहुत ही यूज़ होने वाले हैं। और ये है आपका वन ट्वेंटी नाइन के फाइव। तो ये भी मुझे KITCHEN के हिसाब से बहुत ही यूज़फुल लगा। साथ में मैं एक लेके आई हूँ ऐसा, इसको स्नैक्स कंटेनर बोल लीजिए या ड्राई फ्रूट्स कंटेनर। इसके अंदर ट्रे भी है, ये देखिए इसमें पिक्चर में भी बना है, ट्रे है। साथ में ऐसे चार बॉक्सेस हैं और कमाल की बात ये है कि सारे बॉक्सेस एयर टाइट है, तो कुछ भी स्नैक्स इसमें रख दीजिए, आपका स्नैक्स ख़राब होने वाला नहीं है। एक बॉक्स को मैं खोल के दिखाती हूँ। ऐसा है ये बॉक्स। ये वैसे तो प्लास्टिक का बना है बट अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक है, सूखे आइटम रखने के लिए कुछ भी ये ख़राब नहीं है। तो मुझे ये अच्छा लगा। लिड देखिए पूरी तरह से रबड़ लगा हुआ है, एयर टाइट कंटेनर्स हैं और आराम से इसमें काफ़ी सारा स्नैक्स आ जाएगा। साथ ही में अगर इसको जैसे स्नैक्स रख के आप टेबल पे रख दीजिए, साथ में स्पून रख दीजिए, तो आपको सर्व करने की भी या प्लेट में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ड्राई फ्रूट्स रखने के लिए भी ये बेस्ट ऑप्शन है। तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा, यूज़फुल लगा, तो मैं एक तो ये थे मेरे कुछ परचेस जो मैंने थोड़े-थोड़े paise save करके पहले पैसे इकट्ठे किए, फिर मैं उससे अपने घर की चीज़ें लेके आई हूँ। ऐसे आप भी कर सकते हैं, थोड़ा-थोड़ा पैसा हर मंथ सेव करिए, उससे क्या होगा ना कि धीरे-धीरे हम बहुत कुछ ले पाएंगे। I hope इस वीडियो में जितने भी tips and tricks money saving के मैंने बताए हैं आप लोगों को पसंद आए होंगे और आप लोग अगर इनको अपने लाइफ में अप्लाई करेंगे तो आप लोगों का ढेर सारा पैसा बनेगा, बजट भी अच्छा बन जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में कुछ नई चीज़ों के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.